या आदमी one day two day shoot करता है, या आदमी कुछ तो करता है जो एकदम क्लियर, मैं भी नहीं बता सकता आपको। मुझे भी बोलेगा मेरे पिताजी प्रोफेसर हैं, वो पैसे भेज दिए ना, ऐसा नहीं है। बिहार में आप स्ट्रक्चर जानते हैं कि पैसा और पेंशन भी छः महीने पे मिलता है। तो अब छः, मेरे बाबूजी को फ़ोन किया, नहीं पैसा नहीं है मेरे पास, तो कैसे दोस्त से मांगे। अब दोस्त वाला आइडिया भी लगाया मैंने, नवाज सर का इंटरव्यू सुन के दोस्त वाला आइडिया भी लगाया। दो दोस्त से दस दस हज़ार रुपये मांगे, रो दिया मैं। अगले दिन फ़ोन की मेरा पैसा वापस दे मेरा भाई। मैं बोला उधारी पे नहीं चलेगी ज़िंदगी भाई, उधारी पे चलना बहुत झूठ है, कोई उधारी उधारी यहाँ नहीं देता है, आराम से। बहुत गंदा स्ट्रगल है सर।
वो एक बार एमसीसी की शक्ल भी देखते हैं, क्या उसको क्या आप लोग कहते हैं, bollywood का द्वार?
एक एम सी सी की स्ट्रगल वो मक्का है, मक्का है वो, एक्टरों का मक्का है वो वो एमसीसी ही नहीं, वाकई है, मेरे लिए तो है ही, और बहुत से लोग जानते हैं वो मक्का है एक्टरों का।
तंजिया कह रहे हैं कि वाकई है। हाँ।
और बहुत लोगों को यहाँ से थोड़ा सा दूर।
तो यही है, अभी यहाँ से सफ़र लंबा है, लेकिन बस ये आपको दिखाना था कि वो जो जिन गलियों में स्ट्रगल होता है वो एक इम्प्रेशन रहता है ना कि पता कैसा होता होगा, और यहाँ आकर के कोई देख ले तो जिसको नहीं पता होगा वो पहचानेगा भी नहीं कि यहाँ से मतलब नवाजुद्दीन सिद्दीकी और बाकी एक्टर्स निकलते हैं, ये ऐसे ये रोड पे खड़े होके। ये है द्वार।
जी हाँ, मक्का है ये एक्टरों का। MCC Mukesh Chhabra casting company. अभी मेरी फिल्म आई थी भक्षक, इन्हीं के कास्टिंग कंपनी के द्वारा। तो ये फर्स्ट काम यहीं से मिलता है। अगर यहाँ आपने ऑडिशन क्रैक कर लिया तो आपको एक सीन या दस दिन का काम यहीं से मिलेगा।
अंदर जाके मतलब एग्जैक्ट एक तो मैं मॉक कास्टिंग कोशिश करेंगे हम इनके स्टूडियो में आपको दिखाएं भी कैसे होती है। अ, मतलब जैसे मैं एक व्यक्ति हूँ, मैं एक एक्टर हूँ मान के चलिए, और मैं यहाँ खड़, मैं कभी नहीं आया इससे पहले Aram Nagar, है ना, पहली बार आकर के यहाँ गेट पे खड़ा हूँ, तो मेरे साथ क्या होगा?
जी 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 जी। आप जाएंगे, गार्ड आपको पूछेगा किससे मिलना है, तो आप बोलेंगे फलाना आदमी से मिलना है, तो बोलता बोलेगा कि आप उसको कॉल कीजिए। कॉल कीजिएगा, वो कास्टिंग वाला बाहर आएगा, फिर आपको बोलेगा कि आ, चलो तुम्हारा ऑडिशन है। बिना कॉल के ऑडिशन अंदर घुसने भी नहीं देगा आपको।
तो ये फ़ोन उठना भी भैया नहीं टास्क एक होता होगा ना।
हाँ, फ़ोन उठना भी टास्क है। उसके लिए इंट्रोडक्शन डेज रखे जाते हैं कि आप आइए, इंट्रोडक्शन दीजिए, स्लेट लिखिए, my name is फलाना, my number is this this this, my height is this, बस बोल दिया और आप चले जाइए, फिर आपको कॉल बैक आएगा।
अच्छा, तब आपको यहाँ पे आना है, ऐसा मुंह उठा के पहुँचना नहीं है।
जी जी, मुंह उठा के पहुंचना नहीं है यहाँ पे।
दिक्कत वाली चीज़ है। अब और जिस इलाके में हम, ये पार्ट टू है भैया ना?
ये पार्ट टू है, Aram Nagar पार्ट।
ये पार्ट टू है और यहाँ पे इंडस्ट्री में जो लोग प्रोडक्शन साइड पे काम कर रहे हैं उसके हुज हु यहाँ पे रहते हैं।
जी जी। जैसे जार थिएटर ये हो, जार पिक्चर्स ये हो गया, और इधर अंदर जाइएगा तो टीवीएफ का प्रोडक्शन हाउस है।
हाँ। हाँ।
तो ऐसे आगे सुधीर मिश्रा जी का फिल्म्स है।
हाँ।
तो ऐसे ऐसे प्रोडक्शन हाउस भी यहाँ अब अपना वो ऑफिस ले लेके आ गए हुए हैं।
हाँ। हम्म।
आप पीछे देखिए लिखा हुआ हाईवे मेरी पहली फिल्म, उसका पोस्टर डिज़ाइन भी बना हुआ है।
ये सब आर्ट वर्क
हाँ, ये एमसीसी ने अपना करवाया हुआ है, क्योंकि उनके पास वही अर्थ है तो वो उस अर्थ का अपना उपयोग कर रहे हैं।
ठीक भी है उसमें अच्छी बात है।
जी जी।
तो अब हम चलते चलते आपको दिखाएँगे कि किस किस का लोगों को होता है ना वहाँ बैंड स्टैंड पे जाके कहते हैं कि ये शाहरुख का
शाहरुख का बंगला है, ये गैलेक्सी सलमान की है। वैसे ये आगे वाली बिल्डिंग सुधीर मिश्रा जी की है, और यहाँ कभी किसी कास्टिंग कंपनी ने रेंट पे लिया होगा, ये उनका है।
अच्छा। हम्म, हम्म। अच्छा भैया ये बताइए मतलब आपको सुनने में ये सवाल लगेगा हल्का है ना लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ क्योंकि लोग जैसे कास्टिंग के साथ ना उनके दिमाग में एक शब्द जुड़ा हुआ है काउच ठीक है?
हाँ।
तो ये सारी चीज़ें कहा जाता था कि ये एक टाइम की बात थी। आपने खुद कहा कि ये फॉर्मलाइज हो गया है अब अब प्रॉपर तरीके से प्रॉपर चैनल से मेल आईडी का ज़माना है सीसीटीवी का ज़माना है। ये क्या बीते वक्त की बात हो गई है क्या?
जी हाँ, ये तो बीते वक्त की बात हो गई। 2013 से मैं ऑडिशन दे रहा हूँ। मुझे नहीं लगता कि इतना मेहनत करने के बाद आदमी उन सब चीज़ों में पड़ेगा, और वो भी वर्तमान समय में 140 करोड़ आबादी है हमारी, इसमें इतने पर इसके पास किसके पास इतना टाइम है सर कि उन सब चीज़ों में पड़ेगा आदमी।
हम्म।
यहाँ रोजी रोटी के चक्कर में आदमी का जीवन वो हो रहा है, तो आदमी इन सब चीज़ों में नहीं पड़ता। तो मुझे नहीं लगता कि ये सब चीज़ें अब रह गई हैं।
हम्म, क्योंकि ये ये अस्मिता।
ये अस्मिता थिएटर कंपनी है अरविंद गौड़ जी की, और जी जी, और ये क्रिएटिव अड्डा है, यहाँ एक ऑडिटोरियम भी है और कैफ़े भी है।
हम्म, वो कोर्ट मार्शल का वो लगा भी हुआ है। अच्छा यहाँ आकर के मतलब
लोग चिल करते हैं थोड़ी देर, प्लेस भी होते हैं और लोग चिल भी करते हैं। दिन भर ऑडिशन दिया और शाम को आकर चाय बिस्किट बन मस्का ये सब खाते हैं। ये एक समय में जिमी शेरगिल जी का ऑफिस हुआ करता था और ये तिग्मांशु धुलिया जी का ऑफिस हुआ करता था जब हम लोग नए नए आए थे। और आगे अतुल मोंगिया जी का वर्कशॉप चलता था। अतुल मोंगिया पहला आदमी है कास्टिंग डायरेक्टर जो एक्टिंग वर्कशॉप शुरू किया।
हम्म।
आजकल तो हर कास्टिंग डायरेक्टर एक्टिंग वर्कशॉप शुरू कर दिया, पर Atul Mongia is the first casting director जो एक्टरों को वर्कशॉप देते थे प्रोफेशनली भी और इधर आपको जनरल सबके लिए भी। और ये आगे जो आप देख रहे हैं ये सुनील शेट्टी जी की प्रॉपर्टी है, अभी अंदर क्या काम चलता है ये हमें पता नहीं।
ये अभी हमें बता रहे थे हम इस रास्ते से थोड़ी देर पहले गए कि ये जो पत्ता हटा है इस रास्ते से ये एक्टर ही लोग चल चल के हटाए हैं।
हाँ। जी, ये जो मिट्टी जो देख रहे हैं, यहाँ पहले पत्थर भी हुआ करते थे। इतने एक्टर लोग चले हैं जो धीरे धीरे मिट्टी में बदल गए हैं। वो तो ये
अब अब तो आपने एक भावुक मतलब डायलॉग मार दिया है।
जी तो ये जो है ये सुनील शेट्टी जी की प्रॉपर्टी है और इधर से हमारा अब एमसीसी यहीं से शुरू हुआ था और यहीं पे आके हम लोग लास्ट करते हैं।
हम्म। अच्छा mukesh chhabra पहले यहाँ कास्टिंग।
पहले mukesh chhabra जी यहीं कास्टिंग, यहाँ पे हम लोग खड़े होके लाइन लाइन लग के यहाँ इंट्रो भी होता था 160 नंबर।
हम्म। हम्म।
सबसे ज़्यादा फेमस यही ऑफिस था क्योंकि नया नया खुला था। यहाँ पे दबंग का पोस्टर लग जाता था, द, दबंग नहीं वो दंगल, दंगल का पोस्टर लगता था।
हम्म। हम्म।
हम फिर भीड़ लग जाती थी।
इधर।
अब इधर चलिए, एक casting भी दिखा देता हूँ आपको,
हम्म।
जहाँ से रियल टैलेंट को काम दिया जाता है।
हम्म।
अगर आपने ऑडिशन अच्छा दिया तो आपको काम मिलेगा।
हम्म।